नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
नरेंद्र मोदी 2024 में कैसे बनेंगे पीएम, परीक्षा लेगी पार्टी। मिशन 2024 यानी आगामी लोकसभा चुनाव जीतकर लगातार तीसरी बार नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में केंद्र में सरकार बनाने के लिए भाजपा जुट गई है। केंद्रीय नेतृत्व के दिशा निर्देश में Jharkhand भाजपा भी चुनावी मोड में आ चुकी है। राज्य के संगठन महामंत्री धर्मपाल को यूपी भेजने के बाद Jharkhand भाजपा के संगठन की कमान यूपी के प्रदेश सह संगठन मंत्री करमबीर सिंह को सौंपा गया है। करमबीर के सामने Jharkhand में 2019 की सफलता को दोहराने की चुनौती है। तब भाजपा ने लोकसभा की 14 में 12 सीट पर सफलता दर्ज की थी। बता दें, Jharkhand भाजपा का 27 अगस्त से तीन दिवसीय प्रशिक्षण शिविर गिरिडीह जिले के पारसनाथ में लगने जा रहा है। इसमें भाजपा राजनीति की पढ़ाई पढ़ेंगे और परीक्षा भी देंगे। Jharkhand में 25 तक बारिश। बंगाल की खाड़ी में बने निम्न दबाव का असर पूरे Jharkhand में देखने को मिल रहा है। मौसम केंद्र ने 23 से 25 अगस्त तक पूरे राज्य में हल्के से मध्य दर्जे की बारिश की संभावना जताई है। इस दौरान कहीं-कहीं गर्जन और वज्रपात भी हो सकता है। इसको देखते हुए मौसम केंद्र ने येलो अलर्ट जारी किया है। वहीं निम्न दबाव का क्षेत्र जो Jharkhand के ऊपर केंद्रित था, वह अब छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश की ओर चल गया है। मौसम केंद्र ने धनबाद, सिमडेगा, पूर्वी सिंहभूम, सरायकेला, खरसावां, गिरिडीह, गोड्डा, देवघर और साहिबगंज जिला के कुछ भागों में हल्के से मध्य दर्जे की मेघ गर्जन तथा वज्रपात के साथ बारिश की संभावना जताई है। Jharkhand में सियासी उथल पुथल के बीच राज्यपाल पीएम मोदी से मिलने दिल्ली। Jharkhand के राज्यपाल रमेश बैस रविवार को दिल्ली रवाना हो गए हैं। वह प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से इस दौरान मुलाकात कर सकते हैं। राज्यपाल की यह दिल्ली यात्रा ऐसे समय में है जब Jharkhand में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की विधानसभा सदस्यता को लेकर तरह तरह की आशंका जताई जा रही है। दरअसल भारत निर्वाचन आयोग हेमंत सोरेन की सदस्यता संबंधित मामले में फैसला सुनाने वाला है। हेमंत सोरेन पर आरोप है कि उन्होंने विभागीय मंत्री रहते अपने नाम से पत्थर खनन लीज आवंटन करा लिया है। भाजपा ने चुनाव आयोग से जनप्रतिनिधित्व कानून का उल्लंघन बताते हुए हेमंत सोरेन की विधायकी रद्द करने की मांग की है। भारत चुनाव आयोग कभी भी इस मामले में फैसला सुना सकता है। Jharkhand के सभी स्तर के स्कूल होंगे उत्क्रमित। शिक्षा मंत्री। Jharkhand सरकार राज्य में निर्धारित दूरी व जनसंख्या के आधार पर हाई स्कूलों एवं प्लस टू हाई स्कूलों की उपलब्धता सुनिश्चित करने के लिए सभी स्तर पर स्कूलों को उत्क्रमित करेगी।
इसके तहत चिन्हित मिडिल स्कूलों को हाई स्कूल तथा हाई स्कूलों को प्लस टू हाई स्कूल में उत्क्रमित किया जाएगा। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के मंत्री जगरनाथ महतो के निर्देश पर विभाग ने इसे लेकर सभी जिलों से रिपोर्ट मांगी है। मिडिल स्कूलों के हाई स्कूलों में उत्क्रमण संबंधित रिपोर्ट कुछ जिलों से पहले ही मिल चुकी है। विभाग ने शेष जिलों को अविलंब रिपोर्ट देने को कहा है। साथ ही सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी को हाई स्कूलों के प्लस टू स्कूलों में उत्क्रमण के संबंध में भी शीघ्र रिपोर्ट देने को कहा है। हजारीबाग में तीन बच्चे नदी में डूबे। हजारीबाग जिले के मुफस्सिल थाना क्षेत्र स्थित मेरू के रेहदा डैम में नहाने गए तीन बच्चों की मौत डूबने से हो गई। तीनों मृतक के पिता बीएसएफ में कार्यरत हैं। सभी मेरू Jharkhand चौक के मोहल्ले में रहते हैं। मृतकों में देवेश कुमार सोलह वर्षीय पिता सुरेश राम इचाक तिलरा नवाडी, मृतक रघु कुमार पंद्रह वर्षीय पिता राजेश रजक बिहार बेगूसराय और अंशु राजकुमार पंद्रह वर्षीय पिता अजय प्रसाद का नाम शामिल हैं। ड्यूटी के बाद निजी अस्पताल नर्सिंग होम में प्रैक्टिस कर सकेंगे सरकारी चिकित्सक। Jharkhand के सरकारी चिकित्सकों को ड्यूटी के बाद निजी अस्पतालों, नर्सिंग होम एवं डायग्नोसिस सेंटर में निजी प्रैक्टिस की छूट बरकरार रहेगी। वैसे चिकित्सक जिन्हें नॉन प्रैक्टिस अलाउंस नहीं मिलता है, उन्हें ही यह छूट मिलेगी। शनिवार को स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता के साथ डोरंडा स्थित योजना भवन के सभागार हुई आईएमए Jharkhand तथा झांसा के प्रतिनिधियों के साथ हुई बैठक में इस पर सहमति बनी है। बैठक में निजी प्रैक्टिस से छूट से संबंधित अधिसूचना के उस प्राविधान पर पुनर्विचार करने का आश्वासन भी मिला है, जिसमें कहा गया है कि सरकारी चिकित्सक निजी अस्पतालों में केवल आउटडोर प्रैक्टिस कर सकते हैं, इंडोर नहीं। शिक्षकों के स्थानांतरण को लेकर नया एसओपी जारी। Jharkhand के सरकारी प्राथमिक, माध्यमिक एवं उच्च माध्यमिक स्कूलों में प्रधानाध्यापकों एवं शिक्षकों के स्थानांतरण को लेकर नया एसओपी जारी कर दिया गया है। माध्यमिक शिक्षा निदेशक सुनील कुमार ने सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों व जिला शिक्षा अधीक्षकों को पत्र भेजकर इसके तहत निर्धारित तिथियाँ तक स्थानांतरण नीति के तहत संबंधित सारी प्रक्रिया पूरी करने के निर्देश दिए हैं। सारी प्रक्रिया पोर्टल के माध्यम से संशोधित स्थानांतरण नीति के तहत ऑनलाइन होगी। इसके तहत सभी स्कूलों, जिला स्तरीय स्थापना समिति की बैठक कर इकतीस अगस्त तक जोन के आधार पर स्कूलों को अधिसूचित किया जाएगा। मनरेगा कर्मी आज घेरेंगे ग्रामीण विकास मंत्री का आवास। Jharkhand राज्य मनरेगा कर्मचारी संघ के प्रदेश अध्यक्ष जॉन पीटर बागे ने कहा है कि संघ सोमवार को अपनी मांगों को लेकर ग्रामीण विकास मंत्री के आवास का घेराव करेगा।
उन्होंने कहा है कि पिछले दिनों मनरेगा कर्मियों के मानदेय में आंशिक बढ़ोतरी कर उन्हें ठगने का काम किया गया है। दूसरी ओर मनरेगा सेल में काम करने वाले अन्य कर्मियों के मानदेय में बेतहाशा बढ़ोतरी कर उसे एक जनवरी से लागू कर दिया गया। वहीं मनरेगा कर्मी की बढ़ोतरी एक अगस्त से लागू की गई है, जो सरकार के पक्षपाती रवैया को दर्शाती है। इससे मनरेगा कर्मियों में आक्रोश है। बागे ने कहा है कि 15 अगस्त 2022 को मनरेगा कर्मियों की सेवा के 15 वर्ष पूरे हो गए, लेकिन अभी तक अल्प मानदेय के अलावा अन्य कोई लाभ मनरेगा कर्मियों को नहीं दिया जाता है। मैथमेटिक्स ओलंपियाड के लिए रजिस्ट्रेशन शुरू। इंडियन ओलंपियाड इन मैथमेटिक्स के लिए रजिस्ट्रेशन शुरू हो चुका है। इसमें आठवीं से लेकर बारहवीं तक के विद्यार्थी शामिल हो सकते हैं। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर होने वाले इस ओलंपियाड के लिए 15 सितंबर तक रजिस्ट्रेशन होगा। इच्छुक विद्यार्थी ऑनलाइन या स्कूल के माध्यम से रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। वहीं स्कूलों को सेंटर बनाने के लिए स्कूल प्रबंधन भी रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं, जिसके लिए 8 सितंबर आखिरी तिथि निर्धारित है। फिलहाल Ranchi में दो स्कूलों, डीपीएस Ranchi और गुरु नानक स्कूल को सेंटर बना दिया गया है। बता दें 30 अक्टूबर को राज्य स्तर पर परीक्षा होगी। परीक्षा सुबह 10 बजे से दोपहर एक बजे तक होगी। इसका आयोजन Homi Bhabha centre for science education की ओर से किया जा रहा है। Jharkhand में जड़ी बूटियों पर रिसर्च के लिए जुटेंगे नामचीन वैद्य। Jharkhand में जड़ी बूटियों की नई जानकारी और शोध के लिए बोकारो के गोमियो प्रखंड के ललपनिया में पाँच दिवसीय प्रशिक्षण शिविर का आयोजन किया जा रहा है। 18 सितंबर से इस प्रशिक्षण शिविर का आयोजन किया जाएगा। इसमें देश के विभिन्न राज्यों बंगाल, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, बिहार, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, महाराष्ट्र, राजस्थान से नामचीन वैद्य शामिल होंगे और लोगों को प्रशिक्षण देंगे। इसके साथ ही विभिन्न प्रकार की जड़ी बूटियों पर शोध करेंगे। प्रशिक्षण शिविर को लेकर बोकारो जिला वैद्य संगठन की ओर से क्षेत्र में जनसंपर्क अभियान चलाया जा रहा है। धन्यवाद।